रिनेगन आइस, जिसे थ्री ग्रेट डोजुत्सु में सबसे ज्यादा पावरफुल माना जाता है, थ्री ग्रेट डोजुत्सु यानी कि रिनेगन, सारिंगन एंड ब्याकुगन को कहा जाता है। और इस आइस को ऑब्टेन करना बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट भी माना जाता है, क्योंकि कोई भी यूजर इसको आसानी से तो हासिल नहीं कर सकता है। इसीलिए सीरीज के अंदर ऐसे बहुत ही कम कैरेक्टर्स हैं जिनके पास हमें रिनेगन आइस देखने को मिली है। अब जैसे जैसे हम सीरीज में आगे बढ़ते जा रहे हैं, काफी सारे कैरेक्टर्स और भी ऐसे आ रहे हैं जिनके पास रिनेगन आइस हमें देखने को मिल रही है। जैसे कि हमने रिसेंट के बोरुतो के चैप्टर फोर में देखा था कि चार नए विलन्स हमें देखने को मिलते हैं और चारों के पास ही रिनेगन आइस है। इसका मतलब सिंपली ये है कि ये आइस इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसका किसी के पास होना मीन्स वो कैरेक्टर बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। लेकिन जितने भी कैरेक्टर्स अभी तक हमने सीरीज के अंदर देखे हैं और जितनी उनकी पावर्स है या जो एबिलिटीज है, उनमें से हम टॉप टेन कैरेक्टर्स को रैंक करेंगे और उनकी एबिलिटीज को भी एक्सप्लेन करेंगे। तो आज की वीडियो काफी ज्यादा इंटरटेनिंग और काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव भी होने वाली है, तो एंड तक जरूर बने रहना ताकि आप किसी भी इंफॉर्मेशन को मिस ना कर सको। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले नंबर टेन के ऊपर हमें देखने को मिलता है जेत्सु, जो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर था, जिसका सोल पर्पस था सिर्फ कागुआ को रिवाइव करवाना, जिसके लिए इस बंदे ने मादरा जैसे स्ट्रॉन्ग कैरेक्टर तक को मैनिपुलेट और उसको ट्रिक करने में भी सक्सेसफुल हो चुका था। और during fourth great ninja war इसने ओबिटो की बॉडी के ऊपर अपना कंट्रोल पा लिया था, जिसकी वजह से ये भी रिनेगन आइस को अनलॉक कर पाया था। अब देखो, रिनेगन को इसने इतना ज्यादा यूज नहीं किया था, इसलिए हम इसको ज्यादा ऊपर नहीं रख सकते हैं, क्योंकि इसकी एबिलिटी हमें उतनी ज्यादा देखने को नहीं मिली है। बस इसने अपनी रिनेटेंसे को यूज करके दिखाया था, जिसकी हेल्प से इसने मादरा तक को रिवाइव कर दिया था। तो हाँ, हम ये कह सकते हैं कि इसके पास पोटेंशियल था, लेकिन क्योंकि एबिलिटीज हमें देखने को नहीं मिली है तो ये रैंक इसके लिए काफी ज्यादा सही बैठती है। एंड इसके बाद नंबर नाइन्थ पर हमें देखने को मिलता है नगाटो उजुमाकी। देखो, during third great ninja war Madara ने नगाटो के अंदर अपनी रिनेगन को इम्प्लांट कर दिया था, वो भी उसको पता लगे बिना ही। जिसके बाद आगे चलकर उसे जिराया सेंसे ट्रेन करते हैं इस उम्मीद में कि वो आगे जाके एक दिन चाइल्ड ऑफ प्रोफेसी बनेगा, लेकिन he end up with the choosing the wrong pathway. But in terms of Rinnegan ये कमाल का यूजर था और बहुत ही ज्यादा स्किलफुल भी था। इसकी सबसे ज्यादा बड़ी फीट की बात करें तो वो यही होगी कि इसने सिक्स पाथ ऑफ पेन को बड़े आराम से यूज करके दिखाया था। और ईडो नगाटो ने फोर्थ ग्रेट निंजा वॉर के टाइम पे एक बार में ही सिक्स पाथ्स की सारी एबिलिटीज को यूज करके दिखाया था, जिसकी वजह से ये इतना ज्यादा पावरफुल था कि इसने अपनी रिनेगन के साथ दो जिंचुर्की यानी कि नरूटो एंड किलर बी जो परफेक्ट जिंचुर्की बन चुके थे उन्हें इजीली हैंडल कर लेता है ये। और कमाल की बात, ये उनकी सोल को ऑलमोस्ट एक्सट्रैक्ट कर ही लेता, अगर वहां पे इताची नहीं होता तो आज ये दोनों यूजर मर चुके होते, जिससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि ये नगाटो कितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग था अपनी रिनेगन आइस के साथ। ओत्सुकी सिर्फ हमें मेनली Anime के अंदर ही देखने को मिलता है और यही मेन वजह थी कि इसकी रिनेगन की फीट्स कुछ इतनी ज्यादा खास हमें देखने को नहीं मिलती है और ये रिनेगन की एबिलिटीज को भी प्रॉपरली यूज नहीं कर पाता है। और तो और ये easily team Naruto and Boruto की टैग टीम के सामने भी हार जाता है। तो हाँ, ओत्सुकी होने के बाद भी ये काफी ज्यादा वीक था।
लेकिन अगर हम इसके रिनेगन के बात करें तो उसकी एबिलिटीज बहुत ज्यादा पावरफुल थी, क्योंकि उरुसुकी के पास दो अलग अलग रिनेगन के वेरिएंट्स थे, जिसमें से पहला था रेड रिनेगन। अब उसके अंदर सिक्स टोमोई पैटर्न थे जो उसको एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल टेक्निक यूज करने के लिए अलाउ करती थी, जैसे कि योमोत्सु यीरासाका। और ये वही टेक्निक है जिसकी हेल्प से कागुआ इजिली डायमेंशन के अक्रॉस टेलीपोर्ट कर लेती थी। दूसरा ब्लू रिनेगन, जो बहुत ही कमाल की थी, क्योंकि इसकी मदद से उरुसुकी पास्ट के कुछ सेकंड्स को देख सकता था और इसे मल्टीपल टाइम यूज करने की वजह से ऐसा लगता था कि वो फ्यूचर देख सकता है। तो ये उसको एक बैटल के अंदर एक अपर हैंड प्रोवाइड कराता था, क्योंकि वो अपोनेंट के किसी भी अटैक के अगेंस्ट में पहले से ही काउंटर अटैक को तैयार कर सकता था और उसको इजीली डिफीट कर सकता था। लेकिन फिर भी बताओ, ये बंदा इतनी पावरफुल टेक्निक होने के बाद भी बोरुटो से हार गया, जबकि बोरुटो उस समय पे नूब था। एंड इसके बाद नंबर सेवन पे हमें देखने को मिलता है कारा टेन टेल्स। आप सभी को ये चीज तो पता होगी ही कि हमारी फोर्थ ग्रेट निंजा वॉर के टाइम पे ओबिटो ने टेन टेल को अवेकन किया था, जहां पे टेन टेल के फोरहेड पे हमें रिने शारिगन देखने को मिली थी। लेकिन इस टेन टेल की जो हमें कारा का देखने को मिला है, जिसे कारा ने अवेकन किया है, उसकी बात कुछ और है, क्योंकि इसके फोरहेड के ऊपर हमें रिनेगन आइज देखने को मिलती है और तो और हमें इसके पास मैसिव रिजर्व चाकरा भी देखने को मिलता है। और सिर्फ इसी वजह से इसको हमने रैंक में इंक्लूड किया है, क्योंकि रिनेगन की एबिलिटीज तो हमने इसको पूरा यूटिलाइज करते हुए नहीं देखा था, लेकिन इसके पास इतना हाई अमाउंट ऑफ चाकरा, इतनी ज्यादा स्ट्रेंथ प्रोवाइड कराता था कि ये इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग था। एंड इसके बाद नंबर सिक्स पे हमें देखने को मिलता है हमारा दिल टूटा आशिक उर्फ ओबिटो उचिहा। देखो, ओबिटो को रिनेगन नागोटो के मारने के बाद ही मिल पाई थी। अब उसकी बॉडी इतनी ज्यादा केपेबल नहीं थी कि वो दोनों रिनेगन को हैंडल कर पाए, इसलिए वो एक को ही यूज करता है, लेकिन उसके बावजूद ये अपनी रिनेगन को काफी अच्छे तरीके से यूज करके दिखाता है। अगर हम ओबिटो की एबिलिटीज के बारे में बात करें तो देखो, नागाटो के पास इमेंस चाकरा था और उसे रिनेगन यूज करते हुए भी बहुत ज्यादा लंबा टाइम हो चुका था, इसलिए वो इजीली हमारे सिक्स पाथ्स ऑफ पेन को यूज कर पाता था। लेकिन ओबिटो का केस बिल्कुल ही अलग था, क्योंकि एक तो इसके पास रिनेगन सिर्फ एक थी और इसे यूज करते हुए भी ज्यादा टाइम नहीं हुआ था। उसके बाद भी वो सिक्स पाथ्स ऑफ पेन को अपने वर्जन में यूज करके दिखाता है, जहां पे वो रिनेगन की one of the ability curse chain को यूज करके टेल बीस्ट को कंट्रोल कर लेता है और आगे जाके खुद टेन टेल का जिंचुरकी बन जाता है। वो गेडो स्टैचू को भी अपनी समझदारी से काफी बड़े स्केल पे अपने कॉम्बैट के लिए यूज करता है और तो और काफी बार उसे ब्लैक रॉड भी यूज करते हुए हमने देखा है, जिसे वो काफी अच्छे तरीके से यूज करता है। लेकिन एक आय होने की वजह से उसकी सिक्स पाथ्स की जो एबिलिटी है, उसको यूज करने की जो एबिलिटी है वो थोड़ी सी उसकी लिमिटेड रहती है। एंड इसके बाद नंबर फाइव पे हमें देखने को मिलता है गोस्ट ऑफ उचिहा उर्फ मादरा उचिहा। अपने लाइफ के आखिरी फेजेस में जाके मादरा फाइनली रिनेगन को एक्टिवेट कर लेता है और क्योंकि नगाटो और ओबिटो की रिनेगन का ये ट्रू यूजर था, इसलिए सिर्फ यही उस आई के ट्रू पोटेंशियल को अनलॉक कर पाता है, जहां वो हर पाथ को बहुत ही बेहतरीन तरीके से यूज कर सकता था। इवन वो मेटीरॉइड्स की बारिश भी कर सकता था।
लेकिन उसकी जो सबसे खतरनाक एबिलिटी थी वो थी लिम्बो हैनगेकू, जिसकी हेल्प से वो अपने डिफरेंट क्लोन्स को क्रिएट कर सकता था, वो भी अलग अलग डायमेंशन से, और इन क्लोन को सिर्फ रिनेगन या फिर सिक्स पाथ सिंजुत्सु के यूजर ही देख सकते थे, वरना नॉर्मल यूजर को ना ही ये सेंस हो पाएगा ना ही वो इसे देख सकता है। और हर क्लोन बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग था, इतना कि वो एक साथ मिलकर टेल बीस्ट तक को हरा सकते थे। और क्योंकि मादरा के पास दोनों रिनेगन आइज थी तो वो एक टाइम पे चार लिम्बो इजिली क्रिएट कर लेता था। काइंड ऑफ हमारा मादरा अपने आसपास जेड प्लस सिक्योरिटी बनाने की कोशिश करता था, पता नहीं किस चीज का उसे डर था। एंड इसके बाद नंबर फोर्थ पे हमें देखने को मिलता है Sasuke Uchiha. During the fourth great ninja war Sasuke ने अपनी इटरनल Mangyekyo Sharingan को अचीव कर लिया था, लेकिन मादरा को हराने के लिए सिर्फ इतना काफी नहीं था और ऑलमोस्ट अपनी डेथ के काफी करीब पहुंचने से पहले वो मिलता है सेज ऑफ सिक्स पाथ उर्फ होगोरोमो, और उसकी हाफ पावर उसे मिल जाती है। और कुछ टाइम के बाद सास्के अपनी लेफ्ट आई में रिनेगन आई को भी एक्टिवेट कर लेता है, वो भी सिक्स टोमोई पैटर्न के साथ में, जो उसे काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग बना देती है। और जस्ट लाइक उरुशिकी, सास्के के सिक्स टोमोई पैटर्न के पास एक स्पेशल एबिलिटी भी होती है। अगर उसकी टेक्निक पूरी तरीके से चार्ज हुई तो वो इजीली यूज कर सकता है एमेनो टेजिकारा, जिसकी मदद से वो किसी के भी साथ अपनी पोजीशन को स्वैप कर सकता है, लेकिन सिर्फ शॉर्ट डिस्टेंस के ऊपर। और ये उसको बैटल के अंदर काफी ज्यादा बड़ा अपर हैंड प्रोवाइड कराती है, जो हमने उसकी काफी सारी बैटल्स के अंदर ऑलरेडी विटनेस कर रखा है। और टाइम के साथ इसे मास्टर करके वो दूसरे डायमेंशन के पोर्टल्स को भी खोल सकता है, वो भी अपने स्पेस टाइम जुत्सु की मदद से। तो हाँ, ये काफी ज्यादा कमाल की एबिलिटी थी उसके पास। एंड इसके बाद नंबर थ्री पे हमें देखने को मिलता है मोमोशिकी ओत्सुत्सुकी। देखो, मोमोशिकी बोरुटो सीरीज का one of the main villain में से एक है और ये काफी इंपॉर्टेंट कैरेक्टर भी है, जिसके पास हमने दो रिनेगन आईज देखी है। एक तो उसके दोनों हाथों के पाम्स में देखी है और एक हमें उसके फोरहेड के ऊपर देखने को मिलती है। अब सीरीज के अंदर हमने उसको सिक्स पाथ्स ऑफ पेन की एबिलिटी यूज करते हुए तो नहीं देखा है, लेकिन हाँ, मोस्ट ऑफ द चांसेस ऐसे हैं कि वो भी इन्हें यूज कर ही सकता है। अब ये कितना ज्यादा पावरफुल था वो तो आप इसी बात से अंदाजा लगा सकते हो कि इसे डिफीट करने के लिए हमारे नरूटो एंड सास्के को टीम अप करना पड़ा था। अब देखो, उरुशिकी के कंपैरिजन में इसके पास कुछ बहुत बड़ी एबिलिटीज तो हमें देखने को नहीं मिलती है, लेकिन हाँ, जो रिनेगन इसके पाम में होती है उसको यूज करके ये किसी भी तरीके के निंजुत्सु और चाकरा को एब्जॉर्ब कर सकता था और, और उसको या तो ये अपनी बॉडी के अंदर स्टोर करके रखता था या फिर उसे एज अ ऑफेंस के रूप में अपने ही अपोनेंट पे यूज कर देता था, जो देखने में बहुत कमाल का लगता था क्योंकि इसका यूज वो बहुत ज्यादा फ्रीक्वेंटली करता था, जो लगता था कि एक बहुत कमाल की एबिलिटी है जो उसे बहुत ही ज्यादा अपर हैंड प्रोवाइड कर रही है। एंड इसके बाद नंबर टू पे हमें देखने को मिलता है हागोरोमो ओत्सुत्सुकी। हागोरोमो पहला ऐसा यूजर था जिसके पास हमें रिनेगन आईज देखने को मिली थी और आगे जाके सीरीज के अंदर में जिसके पास भी हमें रिनेगन आईज देखने को मिलती है वो इसका चाकरा डायरेक्ट या इनडायरेक्ट में ही यूज करके एक्टिवेट कर पाता था। मैं बात कर रहा हूँ उन क्लैंस के बारे में जो ओसुसुकी क्लैन से बिलोंग नहीं करते हैं। और अगर सिर्फ नारुतो सीरीज में देखें तो होगोरोमो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग रिनेगन यूजर है, क्योंकि बाकी सभी रिनेगन आइस को केके गेंकाई कहा जाता है, लेकिन होगोरोमो की रिनेगन आइस को केके मोरा कहा जाता है, जो ये चीज बताता है कि हमारे हागोरोमो की रिनेगन आइस कितनी ज्यादा सुपीरियर है। अब देखो, हागोरोमो को सेज ऑफ सिक्स पाथ भी कहा जाता था, तो ये तो बहुत ही ज्यादा ऑब्वियस है कि वो सिक्स पाथ की सारी एबिलिटीज को भी यूज कर सकता था, लेकिन इन सभी में से वो सबसे ज्यादा अच्छे से देवा पाथ को यूज कर सकता था और इसी को यूज करके वो अपने भाई के साथ मिलके एक खुद मून तक को क्रिएट कर सकता था। बेसिकली वो इसमें चिबाकू टेंसे को यूज करता था। तो चलिए फाइनली नंबर वन पे आने वाले सीरीज के सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट रिनेगन यूजर और ये कहो कि सीरीज का सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट कैरेक्टर जो है शिबाई ओसुसुकी। भले ही अभी तक सीरीज के अंदर हमें शिबाई की अपीयरेंस देखने को नहीं मिली है, लेकिन हाँ टाइम टू टाइम हमें कुछ ना कुछ इन्फॉर्मेशन इससे रिगार्डिंग मिलती ही रहती है, जो बताता है कि ये भी एक ओसुसुकी है और बीइंग ओसुसुकी ये एक प्लेनेट से दूसरे प्लेनेट पे जाके चाकरा फ्रूट को कंज्यूम करके फिर कार्मा से दोबारा से रीबर्थ हो जाता था। और ये चीज इतनी बार कर चुका था कि इसने खुद ही में गॉड्स की पावर को अटेन कर लिया था, जो एक अलग ही लेवल्स की पावर है। बेसिकली ये सिंजुत्सु को यूज कर सकता है, जिसमें हमें हैंड साइन को यूज नहीं करना पड़ता है। उसके हाथ इतने ज्यादा स्ट्रांग है कि वो अपने हाथों से स्टॉर्म्स क्रिएट कर सकता है और उसकी रोर इतनी ज्यादा खतरनाक है कि वो अपने लाइटनिंग ब्लास्ट को भी कॉज कर सकता है। और सिमिलर टू मोमोशिकी, इसकी भी हमें फोरहेड के ऊपर ही एक रिनेगन आई देखने को मिलती है। अब इसकी एबिलिटीज के बारे में ज्यादा तो हमें नहीं पता है, लेकिन हाँ आप आइडिया लगा सकते हो कि डिमोन एंड ईडा की पावर जितनी भी हमें देखने को मिली है वो इसी के रेफरेंस को लेके अमाडो ने बनाई थी। तो ऐसे चांसेस है कि वो ये एबिलिटीज तो यूज कर ही सकता है और इनके अलावा ऐसी ही बहुत सारी गॉड लेवल्स की पावर को यूज कर सकता है, जो हमें आने वाले टाइम के साथ ही पता लगेगा। लेकिन आपको अगर ये जानना हो कि रिनेगन का ओरिजिन क्या है, ये इसकी बेसिक एबिलिटीज क्या है और ये सिक्स पाथ्स की कौन-कौन सी एबिलिटीज हैं, तो ये सारी चीजें हमने एक और वीडियो के अंदर ऑलरेडी एक्सप्लेन कर रखी हैं, तो आप इसे भी चेकआउट कर सकते हो। ये सारी डिटेल्स आपको काफी इजी वे में समझाई है मैंने यहाँ पे। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि आपको ऐसे ही Anime से रिलेटेड कंटेंट टाइमली देखने को मिलता रहे। मिलते हैं किसी और कमाल की वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड thanks for watching.